अ, सभी सदस्यों को नमस्कार। आज ये जो विशेष video है, मैं एक मुद्दा जो GD person, serving person के उन्होंने उठाया है, व्हाट्सएप में चल रहा है। मुझे भी कईयों ने उनका जो ऑडियो मैसेज, जो फंड कलेक्शन का लिस्ट जो यूनिटों से GD person से जो लिया जा रहा है और मुझे भेजा है। लोगों ने कई ने मुझे व्हाट्सएप में मैसेज दिया, सर आप इसके ऊपर जो है एक video दीजिए। तो मेरे ख्याल से जो मैंने ऑडियो जो मैसेज सुना है, आ, उसमें कह रहे हैं कि हम GD person का तनख्वाह कम है, क्लर्क का जो है काफ़ी ज़्यादा है। क्लर्क जो है अभी एक रिट पिटीशन दे रहा है जिसमें पाँच साल में वो ये हो जाएगा, करते करते assistant commandant, deputy commandant. तो मेरा जो सुझाव है उसमें यह है, देखिए सबसे पहले तो जो आप GD person हैं, आप लोग भी कोर्ट में जा सकते हैं। जुडिशरी जो है भारत का डेमोक्रेटिक सिस्टम का एक पिलर है। जो भी ग्रीवेंसेस है आप जो है कोर्ट में जा सकते हैं। जैसे जो पहले जा चुका है डिफरेंट जो ट्रेड पर्सनल, जिसमें सबसे पहले गया था क्लेरिकल, वो गए किस लिए? देखिए जब फोर्थ सेंट्रल पे कमीशन यानी कि फर्स्ट ऑफ जनवरी 1986 से असम राइफल को सेंट्रल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन में लाया गया था और जितने पे कमीशन उसके बाद आए हैं फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ, उन्होंने जो है सीएपीएफ का जो है पे पेंशन वगैरह जो है रिकमेंड किया है जो हमको मिल रहा है। उसके तहत जो है क्लेरिकल का इसमें ऐसा है, देखिए आप किसी भी ट्रेड के साथ कंपेयर नहीं करना चाहिए। यह जो है अब ये यदि आप इस विषय को लेकर कोर्ट में भी जाएंगे तो आपका कोर्ट का जो ये रिट पिटीशन क्या हो जाएगा, डिसमिस हो जाएगा। मेरा जो सुझाव है, जो हम केस कर रहे हैं AREWA all India Delhi high court में किया है, उससे पहले हमने कैंटीन का ठीक किया था, फाइनली हमने रिट पिटीशन दिया था, उसके बाद जो सैंक्शन हुआ, फिर ECHS का आप सभी को पता है सिंगल बेंच, डिवीज़न बेंच, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जाना, जो हमको ECHS लागू होना, यह सब जो अनुभव है, जो मैंने नियम पढ़ा है, उसके अनुसार मैं आपको सुझाव देता हूँ कि आप लोग जाइए अपने मुद्दे को लेके। जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि एक एक उन्नीस सौ छियासी में जब हमको CPO में डाला, वह जो है सरासर गलत था। हम आज भी जो है CPO का हिस्सा नहीं है, यानी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स। ये जो नोटिफिकेशन निकला था एटीन्थ ऑफ मार्च 2011 को, इसमें केवल पांच फोर्स है, BSF, CRPF, CISF, ITBP और SSB। Assam rifles को इसको इसमें इंक्लूड नहीं किया है क्योंकि ये पैरामिलिट्री फोर्स है। दो बार कोशिश हुआ है DGR की तरफ से, एक 2017 में और एक 2023 में, जो अभी का जो DGR है उन्होंने भी असम राइफल्स को CAPF में ले जाने के लिए कोशिश किया। और आप सभी को पता है कि ये जो कोर्ट में हम केस कर रहे हैं, इसी के दरमियान एमएचए जो हमारे होम मिनिस्टर है, उनके कहने पर असम राइफल को आईटीबीपी में मर्ज करने के लिए भी एक स्टेप निकाला था, जो बाद में इंडियन आर्मी ने विरोध किया, हमारे एसोसिएशन ने भी विरोध किया। उस वक्त के जो डीजीआर थे, हमारे पैटर्न इन चीफ से बात किया था, उनके कहने पर एक कमांडेंट ने भी मेरे से बात किया था। फिर हमने एक केस उठाया ऊपर, वो जो है अभी कैंसिल हो चुका है, क्योंकि आईटीबीपी में कभी मर्जी नहीं हो सकता। हम तो अभी तक पुलिस भी नहीं है। देखो सीएपीएफ में सरकार का जो भी अमेंडमेंट हुआ है 25 सितंबर 1985 को, जो एओबी रूल अमेंड करके जो हमको पुलिस में जो रखा है वो भी सरासर गलत है, क्योंकि उसके बाद जो सीएपीएफ बना, असम राइफल नहीं है। देखो आप लोग पूरा मिलिट्री ड्यूटी कर रहे हैं। जो अभी हाल ही में देखो ये जो सेना मेडल भी दो साल से निकल गया, वो भी एक बहुत बड़ा गलत फैसला था। जो डीजीआर अभी इनके ऊपर जो है हम इसलिए नाराज़ हैं, यह एक डीजीआर है जो कि तीन बार पोस्टिंग आ चुका है, शायद ही कोई ऑफिसर इस प्रकार से आया हो और डीजी बना हो। ये सब अपने जो है अपने लिए कार्य कर रहे हैं बस, ये सब सरासर गलत है। आप लोग भी जा सकते हैं कोर्ट में, लेकिन मुद्दा जो है कंपेयर मत करो, क्योंकि जो जो ट्रेड है उनका अलग जो है क्यूआर है, क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड। जैसे आप क्लर्क की बात कर रहे हैं, जो भी है देखिए आरएम है, फार्मासिस्ट आपने देखा होगा अभी हाल में कोर्ट में गया है और वो सबसे फ़ायदा में रहा है, क्योंकि सीएपीएफ का जो सीआरपीएफ वगैरह में फार्मासिस्ट एसआई रैंक का होता है। देखो उस प्रकार से जो कानून जो बना रखा है सरकार ने, हमको पुलिस में तो डाल दिया, लेकिन वो जो डिफरेंट ट्रेड पर्सनल को फ़ायदा है, वो लोग जो है गया है कोर्ट में, उसी प्रकार उन्होंने बेनिफिट लिया है। आप जो है मैं बताता हूँ आरपी दो सौ तीन, दो दो हज़ार तीन का जो रिवाइज्ड पीस इस्टेब्लिशमेंट है उसको चैलेंज कर सकता है। जो मैंने जो किया था, मैं मिनिस्ट्री को लिखा हुआ है, डीजीआर को लिखा हुआ है, शायद इसके ऊपर क्या हो रहा है पता नहीं, लेकिन as a service personnel, GD personnel जो ये 4.6 को जो 46% होना और क्लर्क जो है बहुत सारी जो प्रमोशन लिया है, इसको आप चैलेंज कर सकता है। ये जो पिटीशन तैयार कर रहा है उसमें आप कंप्लीट आर्मी का बेनिफिट के लिए आप कोर्ट में जा सकता है। आप मिलिट्री ऑपरेशन कर रहे हैं, ऑपरेशन करते हैं हमारे जवान जो सर्विंग पर्सन है उनको, जैसे मैंने धरान में एक वीडियो निकाला था, मुझे बताया गया जेसीओ साहब साहबों ने जो नौ महीना पहले या एक साल पहले जो आ रखा है, घातक जो प्लाटून का जेसीओ था वो हमारे जवान को गोली लगा, लगा है बोला, उनको जो है डीजीआर कमेंडेशन कार्ड दिया है या पुलिस मेडल के लिए रिकमेंड किया है, जबकि ऑफिसर जो लीड कर रहा था उनको सेना मेडल मिला है। ये कंप्लीट अनजस्टिफाइड है। इसको लेकर आप जब कोर्ट में जाएंगे तो आपको फैसला भी जल्दी मिलेगा, ठीक है ना। तो ये जो है जीडी पर्सन का जो इशू है, इसको इसके ऊपर आप ले जाइए कोर्ट में, क्योंकि यह जो है आप लोग आर्मी का बेनिफिट के लिए बिल्कुल हकदार है।
ड्यूअल कंट्रोल को आप चैलेंज कर सकते हैं जैसे हमने किया है। हमारा आखिरी पड़ाव में है अक्टूबर सात को जो हियरिंग होगा, इसमें इस प्रकार से आपने कोर्ट में जाना है और डॉक्यूमेंट की अगर ज़रूरत पड़ा तो मुझे कंसल्ट कर सकते हैं। एक वकील को भी मैं अच्छा सा वकील भी आपको दिला सकता हूँ। ये जो पैसे जो कलेक्शन करने का है इसको जो है जॉइंट अकाउंट में कलेक्ट करना है, क्योंकि पैसे का मामला है। कितने सारे लोग जो है बहुत सारे पैसे कलेक्ट करके गुम हो गया। इवन एयर कैडर ऑफिसर में भी एक असिस्टेंट कमांडेंट था जिन्होंने इनका पैसा कलेक्ट किया, वो चला गया डिस्चार्ज। लोग अभी ढूंढ रहे हैं उसको, पैसा कई लाख रुपया वो ले गया है। इसी प्रकार ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। मैं कहता हूँ कि हर यूनिट से पाँच से दस आदमी इस पिटिशनर बन सकता है, ठीक है ना। और जो पैसा जो कलेक्ट करता है ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, जॉइंट अकाउंट होना चाहिए, उसका हिसाब किताब देना चाहिए लोगों को, इतना पैसा कलेक्ट हुआ। ये नहीं कि किसी एक्स वाई जेड वकील को लेके वो पैसा लेके आप लोगों को कोई जो है नहीं करेगा, हेल्प नहीं करेगा। जो अच्छा जो सर्विस मैटर का वकील है, मैं मेरे को जानता है, क्योंकि मैं खुद इस केस को डील कर रहा हूँ पिछले सात साल से, तो मुझे पूरा है आप लोगों को हेल्प करने का। लेकिन इस प्रकार से क्लर्क का जो है ये हुआ वो हुआ हमको कम है, ये इस तरफ मत जाओ, ये जो है रॉन्ग है। जो आपका प्रेयर्स है बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, जो आप कोर्ट से मांग रहे हैं उसमें आप कह सकते हैं कि हम आर्मी के ड्यूटी कर रहे हैं। एक एक छियासी में जो हमको सी पी ओ में डाला था वो गलत था, क्योंकि सी ए पी एफ में हम नहीं हैं। एम एच ए लोग अभी भी बोल रहे हैं आसाम राइफल सी ए पी एफ है, वो गलत है, उसका कोई नोटिफिकेशन नहीं है। इवन पारामिलिट्री का भी मैंने डी जी आर को बताया था जब हम उनको मिला था तीन साल पहले कि आसाम राइफल का पारामिलिट्री का नोटिफिकेशन निकालो, ताकि आर्मी के बाद पारामिलिट्री आएगा, उसके बाद सी ए पी एफ आएगा। अभी तो हम सी ए पी एफ से भी नीचे है, ठीक है ना, हमारा आइडेंटिटी नहीं है, उसके लिए हम R A all India fight कर रहे हैं। As a serving G D person आप लोग भी कोर्ट में जा सकता है, कोई आप लोग के ऊपर दबाव नहीं आएगा। यदि दबाव आता है तो वो विषय को भी आप कोर्ट को बता सकता है, ठीक है ना। ये जो है न्याय है, आपको मिलना चाहिए मैं कहता हूँ, लेकिन जो जैसे मैंने बताया है उसका क्लैरिटी होना चाहिए। ये नहीं कि कोई क्लर्क लोग जो है डेप्यूटी कमांडेंट तक बन रहे हैं। हम आप तो जीडी पर्सन है, इवन आर्मी जो बेनिफिट था हमको वो उस टाइम भी ग्रुप था A B C D E वगैरह करके, अभी उसको ग्रुप एक्स वाई जेड वगैरह बोलता है। जो जैसे कि मैं फार्मासिस्ट था तो थर्ड पे कमीशन में बी ग्रुप में था जीडी पर्सन, और जो डिफरेंट ट्रेड का आर्मी में भी डिफरेंट है पे स्केल, जिस प्रकार में C A P F, C A P F में इनको फ़ायदा है। देखो इनको रैंक जो है एंट्री रैंक ही मिल जाता है, जैसे मैंने बताया फार्मासिस्ट को एस I rank नायब सूबेदार दे रहा है, आप देखा होगा यूनिटों में अभी फार्मासिस्ट नायब सूबेदार बन गया है, ठीक है ना। तो आपका जो जीडी पर्सन है कंप्लीट आर्मी का बेनिफिट लीगली आपको मिलना चाहिए। इस विषय को लेके जाओ कोर्ट में, कोई भी शक होता है जो भी इसको कर रहा है प्रोसेस मेरे से बात कर सकता है, मैं उनको और सजेशन दूंगा। और जो पैसे का मामला है, ये पैसे का हिसाब किताब सही से रखो, इंडिविजुअल का अकाउंट में नहीं जाना चाहिए, जॉइंट अकाउंट होना चाहिए। कोई रिस्पॉन्सिबल आदमी इसका सुपरविज़न करना चाहिए, क्योंकि पैसा कलेक्ट करके कई बार जो है लोगों को धोखा दिया हुआ है। आज तक इतना ही। पूरे जो सर्विंग पर्सन इस video को शुरू से अंत तक देखो, ठीक है ना, जो जो मैं बोल रहा हूँ। Thank you very much. Jai Hind, जय AREWA, जय भारत माता।